नमस्कार दीवियों और सर्जनों, मैं चिराग चोपड़ा भोगता अधिकार संगठन अध्यक्ष उत्तरप्रदेश आज पूरा भारत और दुनिया करोनो वाइरस COVID-19 का सामना कर रही है भोगता अधिकार संगठन का पूरा परियास है पूरे भारत में जादा से जादा जागरुपता फैलाने का जो निर्देश, भारत सरकार दौरा, राज्य सरकार दौरा और जिला प्रशासन दौरा दिये जा रहे हैं उसकी जागरुपता एक आम जनता तक पहुँचाए आपने समने देखा है कि जो वर्ल्ड पावर्स हैं अमेरिका की बात करते हैं, इटली की बात करते हैं, चाइना की बात करते हैं, वहाँ पर भी इसका इलाज नहीं हो रहा है इतने बड़े-बड़े डौक्टर वेज्ञानिक इस पर शोध कर रहे हैं इसकी दवाई बनाने के लिए जो विश्व के बड़े बड़े देश नहीं बना पा रहे हैं उसकी दवाई तो आप समझीए कि कितना प्रकोग इसका और बढ़ेगा विश्व के आज भारत की स्तिती बाकी देशों से बहुत बेतर है उसका कारण एक ही है कि हम लोगों ने सोशल डिस्टिंसें जिसको हम समाजिक दूरी कहते हैं वो हमने बना ली है आप सभी लोगों से निवेदन है कि टोटल लॉकडाउन अगर भारत देश में हैं ट्रेने नहीं चल रहे हैं हवाई जाज सेवाए बंद हैं गाड़ी से आप नहीं जा सकते हैं बॉर्डर सील कर दिये गए हैं राजय सरकार दोरा तो आप खुद समझे कि कितना कितना जबरदस्त यह वाइरस हैं सरकारें अपना काम कर रही हैं डॉक्टर अपने काम कर रहे हैं पुलिस प्रशासन अपना काम कर रहा है हम सब लोग जो सहयोग कर सकते हैं आम जंता जो सहयोग कर सकते हैं वो सिरफ इतना सहयोग है जो अपील हमारी मानिय प्रदानमंत्री जी ने भी करी है कि अपने अपने घरों में रहें सेफ रहें स्वस्त रहें और इसी के साथ मैं एक चीज़ और बोलना चाहूंगा कि भारत में महामारी अगर फैलती है तो उसको संभालने के लिए हमारे पास ना ही इतने अस्पताल है, ना ही इतने डॉक्टर है, ना ही इतनी कोई विवस्ता है, ना ही इसकी दवाई अभी तक बन पाई है, पूरे विश्वुन है आप लोगों से निवेदन है हाथ जोड कर मेरा निवेदन है अपने अपने घरों में रहें स्वस्त रहें, जै हिंद, जै भारत